आर्जेडी सुप्रीमो लालु प्रसाद यादव की पार्टी आर्जेडी और एल्जेडी का गुरुवार को केरल में विले हो गया केरल में आयोजित इस विले कारिकरम में लालू प्रसाद यादव के बेटे और बिहार के डिप्टी सीम तेजस्वी यादव पहुँचे थे तेजस्वी यादव के साथ सांसद मनोज़ा और पार्टी के दिगज नेता अब्दुलबारी सिद्धी की भी मौजूद थे इस दोरां लालू प्रसाद यादव ने वीडियो संदेश के जर्ये अपनी बात रखी लालू प्रसाद यादव ने कहा कि देश संकटकाल से गुजर रहा है लालु प्रिसाद यादव ने इसके साथ ही कहा कि यहां पर सामप्रदाइक सोहार्द, संगभाद और शेत्रिय विवित्ता को लगातार खत्म करने की कोशिश की जा रही है मैं आप लोगों को यह लगातार कहते आ रहा हूँ केरल के सभी सात्यों को आज इस एतिहासिक दिन पर मेरी ओर से बदाई, हम सब मिलकर देश को और सम्मिधान को बचाएंगे इस कारिकरम में अब्दुलवारी की सिद्धिकी भी मौजूत है, उन्होंने कहा कि अब जब हम LGD और RJD एक हो गए हैं, तो आपका दुख, हमारा दुख, हमारी खुशी, आपकी खुशी और हमारा दर्द, आपका दर्द है जो रिष्टा हम लोगों ने बनाया है वो नीतीगत है वहीं ते जस्वी आदव ने कारिकरम के बाद मीडिया से कहा कि भारत के सम्मिधान के अनुसार जाती अधारित गणना केवल केंद सरकार द्वारा की जाती है and what we want like it should happen in all over the country the caste census can be only done by the Central Government after the constitution of India and in behalf of what we did it was the caste speech surveys सो प्रशवोड एफ पालीज कर सकतारAR और लिएाइाएदे स्पंधुार्न था इटांटी इस रखा vit couple to one even that party was also part of the India lands they have been also raising this issue that in India should be everyone that caste census should happen but as you are aware as for the relief like after every 10 years there is a census which happens in the country and still it is due आपको बता दे कि लोगतांत्रिक जनतादल केरल की शेत्रे पार्टी थी कोजी कोड में कारेक्रम का आयोजन किया गया था दोनों पार्टियों के हाथ मिलाने से अब आरजेडी की उपस्तिती भिहार के अलावा जार खंड और केरल विधान सभा में हो जाएगी अकेले केपी मुहुनन लजेडी के विधायक थे जो अब पार्टी के विले के बाद आरजेडी के विधायक हो गए है